अमेरिका की short selling firm Hindenburg research की रिपोर्ट आने के बाद से adani group का मार्केट कैप 100 अरब डॉलर से ज़्यादा गिर चुका है। ग्रुप के चेयरमैन gautam adani की नेटवर्थ में भी भारी गिरावट आई है। पिछले साल सितंबर में adani दुनिया के अमीरों की लिस्ट में दूसरे नंबर पर पहुँच गए थे और ये मुकाम हासिल करने वाले वो एशिया के पहले शख्स बने थे, लेकिन उसके बाद से उनकी नेटवर्थ में भारी गिरावट आई है। 24 जनवरी को आई hindenburg रिसर्च की रिपोर्ट ने उन्हें तगड़ा झटका दिया है। इस रिपोर्ट के आने से पहले वो दुनिया के अमीरों की लिस्ट में तीसरे नंबर पर थे, लेकिन अब वो इक्कीसवें नंबर पर खिसक गए हैं। प्रधानमंत्री मोदी की लोकप्रियता सातवें आसमान पर है। वो एक बार फिर से दुनिया के सबसे लोकप्रिय नेता चुने गए हैं। मॉर्निंग कंसल्ट के एक ताज़ा सर्वे के अनुसार पीएम मोदी को 78 फीसदी ग्लोबल लीडर अप्रूवल रेटिंग मिली है। इस तरह वो दुनिया के 21 नेताओं को पछाड़ते हुए इस लिस्ट में टॉप पर हैं। रिसर्च कंपनी मॉर्निंग कंसल्ट ने ये रेटिंग रिपोर्ट 26 जनवरी से लेकर 31 जनवरी 2023 के बीच सर्वे कर जारी की है। इस लिस्ट में प्रधानमंत्री मोदी पहले नंबर पर हैं। उन्हें 78 परसेंट की अप्रूवल रेटिंग मिली है। वहीं दूसरे नंबर पर मैक्सिको के राष्ट्रपति एंड्रेस मैनुअल लोपेज हैं। राहुल गांधी ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से आग्रह किया है कि वो कश्मीरी पंडित कर्मचारियों की चिंताओं को दूर करने के लिए उचित कदम उठाएँ और उनकी सुरक्षा की गारंटी के बिना उन्हें कश्मीर घाटी में काम करने के लिए मजबूर नहीं किया जाए। राहुल गांधी ने अपने पत्र में लिखा है कि आतंकियों ने हाल ही में कश्मीरी पंडितों और दूसरे लोगों की टारगेट किलिंग की है, जिसके बाद घाटी में डर और निराशा का माहौल बन गया है। उन्होंने लिखा है कि प्रधानमंत्री जी पूरे भारत को प्रेम और एकता के सूत्र में पिरोने के लिए जारी भारत जोड़ो यात्रा के जम्मू कश्मीर पड़ाव में कश्मीरी पंडितों का एक प्रतिनिधिमंडल अपनी समस्याओं को लेकर उनसे मिलने आया था, जिन्होंने जानकारी दी कि सरकार के अधिकारी उन्हें कश्मीर घाटी में वापस काम पर जाने के लिए मजबूर कर रहे हैं। राहुल गांधी के अनुसार इन हालात में सुरक्षा और सलामती की पक्की गारंटी के बिना उन्हें घाटी में काम पर जाने के लिए मजबूर करना एक निर्दयी कदम होगा। फिलहाल के लिए इतना ही। देश की बड़ी खबरें जानने के लिए सब्सक्राइब करें India Life को।